हाय एवरीवन, आप सभी के स्वागत है एक और अनदर न्यू वीडियो में न्यू एक जानकारी के साथ। तो आपका एक पीएफ अकाउंट नंबर है या पीएफ होल्डर में आपके नाम है। तो आज की इस वीडियो आप सभी पीएफ मेंबर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में हम बात करेंगे
ये आप पीएफ अकाउंट में किस तरीके से अपना रीजन डेट को अपडेट कर सकते हैं, यानी एग्जिट डेट को आप डाल सकते हैं। तो इस प्रोसेस को आप अपना मोबाइल फ़ोन से ही कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। सबसे पहले आपको epf की ऑफिशियल साइट पर आ जाना है और इसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्लिक करते आप डायरेक्टली इसी पेज पर पहुंच जाओगे। तो यहाँ पर आपको एक UAN number, password and captcha enter करके आपको साइन इन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी रिसीव हुआ है, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर करेंगे, साथ में कैप्चा को यहाँ पर इंटर करेंगे, बाद नेक्स्ट सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। कुछ सेकंड लोडिंग होगा, आपको वेट कर लेना है। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो आपका पीएफ अकाउंट में कितना मेंबर आईडी है इसको चेक करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है व्यू ऑप्शन पर। नेक्स्ट क्लिक करना है सर्विस हिस्ट्री पर। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको सर्विस डिटेल्स देखने को मिल जाएगा और आपका जितना भी मेंबर आईडी है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे इन व्यक्ति ने चार कंपनी में काम किया तो चार मेंबर आईडी यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर आप अगर इससे ज़्यादा कंपनी में काम करते हो, यहाँ पर अगर शो नहीं करते तो यहाँ पर आपको फाइव देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, दस पेज या पच्चीस पेज सिलेक्ट कर लेना है और सारे मेंबर आईडी जो है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अभी बात करते हैं कि आपका पीएफ अकाउंट में आप डेट ऑफ एग्जिट को किस तरीके से मेंशन करेंगे। इसके लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है मैनेज, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर मार्क एग्जिट पर क्लिक करेंगे। इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा, देखने को मिल रहा है सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट, तो यहाँ पर सिलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपकी पीएफ अकाउंट में जितना भी मेंबर आईडी का डेट ऑफ एग्जिट अपडेट करना है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने एक मेंबर आईडी सिलेक्ट किया हूँ, तो डिटेल्स को यहाँ पर फाइंड कर रहे हैं, तो आपको वेट कर लेगा। यहाँ पर आपके date of birth, joining date देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा सिलेक्ट डेट ऑफ एग्जिट, तो यहाँ पर सिलेक्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते आपको कैलेंडर नजर आएंगे। याद नहीं है कि आप कौन सा महीना में काम छोड़ दिया, कौन सा डेट में, तो आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। इसके लिए जो कैलेंडर ओपन हुआ है उस कैलेंडर में जो लास्ट डेट है उस लास्ट डेट को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है रीसिलेक्ट डेट ऑफ एग्जिट, तो यहाँ पर नेक्स्ट सिलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, दोबारा सा सेम कैलेंडर ओपन होगा। तो जैसे कि यहाँ पर फरवरी मंथ 2023 शो कर रहा है, तो इस मंथ की लास्ट डेट को दोबारा से सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर दोनों कॉलम में हम सेम डेट को सिलेक्ट किया हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर सिलेक्ट रीजन ऑफ एग्जिट, तो नेक्स्ट इस सिलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है रिटायरमेंट ऑप्शन, आपको सिलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है एक बॉक्स, इस बॉक्स पे चेकआउट करना है और नीचे स्लाइड डाउन करना है और यहाँ पर रिक्वेस्ट ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको एक पॉपअप देखने को मिल रहा है अलर्ट का, और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहा है, एक येस एक नो। यहाँ पर डेट ऑफ एग्जिट को आपको ध्यान से केयरफुली अपडेट करना है। अगर आपसे date of exit mistake update हो जाता है तो आप खुद से इसको सुधार नहीं कर पाओगे ऑनलाइन, इसके लिए आपको भागदौड़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम येस बटन पर क्लिक करेंगे क्योंकि हम सही डेट को सिलेक्ट किया है और आपकी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होगा। यहाँ पे ओटीपी इंटर करने के बाद नेक्स्ट यहाँ पर बॉक्स में चेकआउट करेंगे और नेक्स्ट नीचे सेलेक्ट डाउन करेंगे, यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे और एक अलर्ट मैसेज यहाँ पर आपको शो कर रहा है, are you sure you want to update date of exit. आप श्योर हो तो यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करना है। अगर आप श्योर नहीं हो तो चेक करने के लिए आपको यहाँ पर कैंसिल करना पड़ेगा और ओटीपी जो आपकी टाइम के अंदर ही वहाँ पर इंटर करना होगा। तो यहाँ पर श्योर है तो ये नेक्स्ट यहाँ पर हम अपडेट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रहा है, your processing request please wait, आपको कुछ सेकंड वेट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉपअप शो किया है date of exit updated successfully. आपका डेट ऑफ एग्जिट डालना कंप्लीट हो गया है। तो आपकी पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट यहाँ पर ऐड हो चुका है। आप नेक्स्ट यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे। और भी आपका पीएफ मेंबर आईडी है जिसमें आपको डेट ऑफ एग्जिट डालना है, तो दोबारा से आपको यहाँ पर सिलेक्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ से दोबारा से आपको आपका मेंबर आईडी सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पर डेट सिलेक्ट करना है। इसके लिए आपको सिलेक्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर दिसंबर 2022 का कैलेंडर ओपन हो चुका है, तो यह भी मंथ शो करेगा, उसका लास्ट डेट आपको सिलेक्ट कर लेना है। दोबारा से यहाँ पर रीसिलेक्ट डेट ऑफ एग्जिट आपको सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट यहाँ पर सिलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। दोबारा से यहाँ पर लास्ट डेट को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट रीजन ऑफ एग्जिट, तो यहाँ पर सिलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर रिटायरमेंट को सिलेक्ट करेंगे। बॉक्स में चेकआउट करेंगे, रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर येस बटन पर क्लिक करेंगे। तो 30 सेकंड के अंदर ही आपको यहाँ पर ओटीपी इंटर करना है और आपका जो भी मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड होगा यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर का 4 डिजिट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर बॉक्स में चेकआउट करेंगे, सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे, पर अपडेट बटन पर क्लिक करना है। कुछ सेकंड प्रोसेसिंग होगा, आपको वेट कर लेना है। तो दूसरा मेंबर आईडी में भी आप डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट कर चुका हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं date of exit updated successfully. अभी आपको डिटेल्स में दिखा देते हैं, तो इसके लिए नीचे सेलेक्ट डाउन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो, दो मेंबर आईडी में हमने अभी डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट किया हूँ। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ये आपको देखने को मिल रहा है डेट ऑफ ज्वाइनिंग और ये आपको डेट ऑफ एग्जिट देखने को मिल रहा है। तो लेफ्ट साइड की तरफ साइड सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आपको रिटर्नमेंट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको last contribution and last update on यहाँ पर आपको डेट देखने को मिल जाएगा। आज है 25 जनवरी, तो 25 जनवरी को हमने डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट किया हूँ और कितना बजे किया हूँ यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट में, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट को डाल सकते हैं। और भी डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो इसके लिए आप भी ऑप्शन में क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको सर्विस हिस्ट्री पर क्लिक करना है और सारे मेंबर आईडी पे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा डेट ऑफ एग्जिट और डेट ऑफ ज्वाइनिंग। जो मेंबर आईडी में काम कर रहे हैं सिर्फ वही छोड़ के बाकी सब मेंबर आईडी में यहाँ पर डेट ऑफ एग्जिट अपडेट हो चुका है। सो इस तरीके से आप अपना मेंबर आईडी में या पीएफ अकाउंट में एग्जिट डेट को डाल सकते हैं खुद से ही।
जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे भी आप हेल्पफुल नॉलेजेबल वीडियो पाना चाहते हैं, चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि आगे भी आपको हेल्पफुल नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहे। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ।